किसान भाइयों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे dhanuka agritech का mycore माइकोराइज़ा के बारे में कि माइकोराइज़ा क्या है और mycore क्यों ज़रूरी है हमारी फसलों में, mycore काम कैसे करता है हमारी फसलों में और माइकोराइज़ा का क्या काम होता है हमारी फसलों में, इसकी मात्रा क्या प्रति एकड़ और इसकी कीमत क्या प्रति एकड़। तो ये सब कुछ बात करेंगे इस वीडियो में। और उससे पहले जो किसान भाई हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि माइकोराइज़ा क्या होता है। तो किसान भाइयों, माइकोराइज़ा एक लाभकारी सहजीवी बीजाणु और जड़ें होती हैं। जड़ों और फंगी का संयोजन माइकोराइज़ा कहलाता है। और अब बात करते हैं कि mycore काम कैसे करता है। mycore ये मिट्टी की गहराई तक पहुंचकर फसल को अधिक पोषक तत्व देता है, जैसे कि phosphorus, nitrogen, zinc, calcium, magnesium आदि। पोषक तत्वों और पानी के अवशोषण को बढ़ाता है और फसल को मजबूत बनाने में मदद करता है, जो जैविक तनाव के खिलाफ प्रतिरोधक होता है। और ये mycore H Y T technology से आधारित है, मतलब हाई यील्ड टेक्नोलॉजी। इसके अलावा फसल की उपज और पैदावार को भी बढ़ाता है। और इसी dhanuka का mycore में 90% से भी अधिक एंडोमाइकोराइजा होता है, जो फसल के साथ सहजीवी संबंध स्थापित करता है। और mycore एक बायो फर्टिलाइज़र है, मतलब जैव उर्वरक है। इसके अलावा इसका प्रयोग गेहूं, धान, गन्ना, कपास, दालों, तिलहन, सब्जियों, बागवानी वाली फसलों और सभी प्रकार की सब्जियों में डाल सकते हैं। और गेहूं की फसल में आप इसे पहली या दूसरी खाद में डालें, ज़बरदस्त रिजल्ट है इसके। इसके अलावा आप इसे नीचे बुआई करते समय भी प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि mycore मिट्टी में जड़ सतह क्षेत्र को बढ़ाता है, जिसकी वजह से हमारा पौधा स्ट्रांग होता है, जिससे हमारी पैदावार भी अच्छी होती है। इसके अलावा mycore रूट सिस्टम और जल अवशोषण को बढ़ाता है, जिससे पौधा ज़्यादा से ज़्यादा पानी लेता है और बढ़िया पैदावार होती है। और आप सभी को पता होगा कि अगर हमारा पौधा अच्छे से शुरू में स्थापित होगा तो पौधा हमारा स्ट्रांग होगा और बाद में पैदावार भी ज़्यादा मिलती है। इसके अलावा अगर आपकी गेहूं पीली हो गई है तो आप एक बार माइकोराइज़ा का प्रयोग ज़रूर करें, क्योंकि माइकोराइज़ा जड़ विकास के लिए बहुत ही बेहतरीन है। और माइकोराइज़ा के जीवाणु फसलों की जड़ों में पहुंच जाते हैं और जड़ों के भीतर से काम करना शुरू कर देते हैं। और किसान भाइयों, हो सके तो आप इसे केवल यूरिया में मिलाकर ही डालें, क्योंकि किसी भी केमिकल मतलब फफूंदनाशक और कीटनाशक के साथ ना डालें, क्योंकि ये जैव उर्वरक है। और अब बात करते हैं कि mycore की मात्रा के बारे में। तो इसकी मात्रा है चार के जी प्रति एकड़। और किसान भाइयों, अगर आपको जानकारी अच्छी लगती है तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए। धन्यवाद।